शक्ति पीठ ज्वाला मुखी मंदिर की सभी सिमाओं की निशान देही मंदिर प्रशासन अगले सबताहा करवाने चा रहा है इस निशान देही में गोरक डिबीवा मंदित प्रवंथन के बीच अधि ग्रहन को लेकर उपजे विवाद को सुलचाने का प्रयास किया जाएगा काफी लंबे समय से ये विवाद सुर्ख्यों में है और अगले सबताहा निशान देही के बाद इस मामले में काफी चीज़ें साफ हो जाएगी शक्ति पीठ ज्वाला मुखी मंदिर की सभी बाउंडरी की निशान देही में सभी प्रतिवादियों को बुलाया जाएगा काफी लंबे समय से ये विवाद सुर्ख्यों में है अगले सबताहा निशान देही के बाद इस मामले में पिक्चर क्लियर हो जाएगी गौतलब है कि गोरख डिबी द्वारा तीन मंजिला नवनिर्मान करवाया जा रहा है जिसको लेकर मंदि ट्रस्ट पुजारी वर्ग वो विधायक रमेश द्वाला ने कड़ा एतराज जताया था इसके बाद निशान देही की तारिक तै की गई पर गोरख डिबी प्रबंधन द्वारा स्वासे संबंधी पत्र प्रस्तुत कर निशान देही को आगे बढ़ा दिया गया अब इस निशान देही के लिए अगले सपतहा के शुकरवार वशनिवार के दिन को सुनिशित किया गया है इस बारे में मंदिर अधिकारी वतहसील्दा जगदीश शर्मा ने कहा कि निशान देही के बाद ये पता चल जाएगा कि ये निर्मान वैद है या अवैद उन्हें कहा कि यदी मौसम साफ रहा तो आगामी सप्ताह में शुकरवार व शनिवार को निशान देही करवा दी जाएगी और यह निशान देही सर्थ गुर्प डिबी के साथ ही नहीं है अपिक्तु मंदर की बोंडरिज देखने के लिए सबी बननेदारों के साथ है सीटी चनल के लिए ज्वाला मुखी से पंकर शर्मा की रिपोर्ट